Hello everyone, welcome IQ study IQ के इस वीडियो में मैं september के पहले हफ्ते का भाग 2 आप तक hindi में लेके आऊँगा। जो पहला भाग था उसमें मैंने लगभग 100 क्वेश्चन कवर किए थे और लगभग 100 क्वेश्चन ही इस वीडियो में कवर करूंगा, यानी पहले हफ्ते के september से 200 क्वेश्चन मैं आप तक लेकर आऊंगा। अगर आप ssc cgl, bank PO या upsc की तैयारी कर रहे हैं, इसके अलावा clat, DSSB, KVS वगैरह, तो हमारे पेन ड्राइव कोर्सेज उपलब्ध हैं। आप दिए हुए नंबर्स पर डायल करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं या बाय करने के लिए studyiq.com पर जाकर उसे खरीद सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हरसिमरत कौर बादल जो हमारी फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर हैं, हरसिमरत कौर बादल ने लॉन्च करा है एक common food processing incubation centre for shallot, जिसको बोलते हैं छोटे प्याज। तो छोटे प्याज के लिए एक फूड प्रोसेसिंग सेंटर कहाँ बन रहा है, कौन से राज्य में बन रहा है? ये राज्य है तमिलनाडु। अगर पूछें तमिलनाडु के कौन से डिस्ट्रिक्ट में बन रहा है, तो ये डिस्ट्रिक्ट है पेरम्बलूर, और इसमें 1 करोड़ रुपए का लगभग खर्चा आएगा। और एक चीज़ और याद रखिए, पिछले साल मिशन बनाना लॉन्च किया गया था और इस साल का जो मिशन है वो है मिशन अनियन, यानी जो फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री है पिछले साल बनाना केलों के लिए और इस साल प्याज पे फोकस कर रही है। तमिलनाडु के गवर्नर हैं सी विद्यासागर राव, जो महाराष्ट्र के गवर्नर भी हैं। एक और बात याद रखनी है, जो यहाँ के उप मुख्यमंत्री बने हैं नए, वो हैं ओ पनीरसेल्वम, और मुख्यमंत्री हैं एडापडी पलनीस्वामी। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जो भारत के 13वें उपराष्ट्रपति हैं, इन्होंने अभी अभी लॉन्च करा एक वेबसाइट, एक पोर्टल, जो कि एक नेशनल डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है टीचर्स के लिए। इसका क्या नाम है? इसका नाम रखा गया है दीक्षा। इसमें टीचर जो हैं, जो पढ़ाते हैं, वो अपनी स्किल्स को, अपने कौशल विकास को बढ़ाने के लिए वो इस पर पोर्टल पर जा सकते हैं और फ्री कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसका स्लोगन भी दिया गया है, national digital infrastructure for our teachers our heroes, यानी कि नेशनल डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे टीचर्स हमारे हीरोज हैं उनके लिए। एक और बात याद रखनी है, भारत में हम टीचर्स डे मनाते हैं 5 september को, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्मदिन होता है, लेकिन पूरी दुनिया में टीचर्स डे मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। तो अगर क्वेश्चन आए नेशनल टीचर्स डे यानी राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब है, तो आंसर है 5 september, और अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब है, तो आंसर है 5 अक्टूबर। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बहुत जरूरी है। अभी अभी DHFL जो कंपनी है, इसका नया मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO किसे बना है? DHFL ये एक फाइनेंस कंपनी है, Dewan housing finance corporation limited. इसके नए डायरेक्टर बने हैं मिस्टर हर्षिल मेहता। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने IPL और डिजिटल राइट खरीद लिए हैं, यानी कहने का मतलब अब जो IPL होगा वो प्रसारित किया जाएगा इस चैनल के द्वारा, इस कंपनी के द्वारा 16,347 करोड़ रुपए में राइट्स खरीदे हैं। तो ये है स्टार इंडिया, स्टार इंडिया। और स्टार इंडिया के चेयरमैन कौन है? मिस्टर उदय शंकर। तो स्टार स्पोर्ट्स वगैरह जो भी चैनल है, इन पे आप IPL का मजा लेंगे।
इनमें से कौन से व्यक्तित्व हैं जिन्हें प्लस आलियांस प्राइज मिला? ये सेरेमनी हुई THE world academic summit जो इंग्लैंड की राजधानी लंदन के अंदर हुआ था। तो किसको मिला है ये अवार्ड? दो लोगों को मिला है। एक मिला है मिस्टर नारायण मूर्ति को, NR Narayan Murthy, Infosys company के one of the co founders हैं ये, और वीणा सहजवाला को। तो आंसर है 1 and 2। और नारायण मूर्ति अभी भी न्यूज़ में आए थे क्योंकि जो इन्फोसिस कंपनी है उसके जो CEO थे विशाल सिक्का, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया, नारायण मूर्ति से उनकी लड़ाई हो गई थी। और उसके बाद नंदन नीलेकनी, वो उन्होंने वो एक्टिंग CEO बने हैं इन्फोसिस के दोबारा। तो ये सब चीज़ें याद रखिए। और जो ये प्लस जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये एक कोलैबोरेशन है एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी जो अमेरिका में है और किंग्स कॉलेज लंदन और UNSW Sydney के बीच में। भारत ने अभी अभी एक सालाना एनुअल डिफेंस मिनिस्टेरियल डायलॉग करा है कौन से देश के साथ? ये टोक्यो के अंदर हुआ और टोक्यो जापान की राजधानी है, तो ये जापान के साथ हुआ। तो याद रखिए जापान के जो प्रधानमंत्री है भारत आने वाले हैं, शिंजो आबे उनका नाम है, शिंजो आबे। जापान की करेंसी है येन। इनमें से कौन सी एक्ट्रेस है जिन्हें अभी अभी अपॉइंट करा गया है? ये पहली महिला एम्बेसडर बनी है Friends of Australia advocacy panel by Tourism Australia, यानी ऑस्ट्रेलिया ने अपना पर्यटन विभाग उसे और ज़्यादा अच्छा करने के लिए इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो इनका नाम है परिणीति चोपड़ा, परिणीति चोपड़ा। और संजीव कपूर ये भी थे मशहूर जो कुक हैं, शेफ हैं, और उनके बाद हर्षा भोगले वो भी थे, लेकिन महिला ये पहली हैं फ्रेंड्स ऑफ ऑस्ट्रेलिया की ब्रांड एम्बेसडर। इनमें से किस व्यक्ति ने मेक माई ट्रिप कंपनी के प्रेसिडेंट पद से इस्तीफा दे दिया है, रेजिग्नेशन दे दिया है? इनका नाम है आशीष कश्यप, आशीष कश्यप। ये इबीबो नाम की एक कंपनी है, IBIBO, Ibibo, ये भी ट्रैवल टूर वगैरह में डील करती है। तो इबीबो कंपनी के को फाउंडर हैं ये, और जो ग्रुप CEO हैं वो हैं दीप कालरा। इनमें से कौन सा बॉक्सर है भारत का जिसने ब्रॉन्ज मेडल जीता AIBA world boxing championship जो हैमबर्ग में हुई थी? जर्मनी के अंदर हैमबर्ग है, हैमबर्ग में इस साल का G20 summit भी हुआ था। तो ये इनका नाम है गौरव बिधूरी, गौरव बिधूरी। इन्होंने 56 किलोग्राम वर्ग की कैटेगरी में जीता है और ये चौथे भारतीय बने हैं जिन्होंने किसी भी ग्लोबल मीट में कोई मेडल जीता है। इनमें से 15,000 रन बनाने वाले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज बल्लेबाज कौन बन गए, यानी किस बैट्समैन ने सबसे कम इनिंग्स में ये बनाए हैं? तो ये रिकॉर्ड तोड़ा हाशिम आमला का रिकॉर्ड टूटा है ये। हाशिम आमला ने 336 पारियों में बनाए 15,000 रन, लेकिन विराट कोहली ने बना दिए हैं सिर्फ 333 में, यानी 3 पारी कम लिए हैं। तो हाशिम आमला का रिकॉर्ड तोड़ा है, याद रखिए।
इनमें से कोल इंडिया का नया चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर किसे बनाया गया है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोल इंडिया भारत की सबसे बड़ी पीएसयू उसमें से एक है। इन्होंने रिप्लेस करा है सूरतीर्थ भट्टाचार्य को, इनका नाम है Gopal Singh. UIDAI, unique identification authority of India, तो UIDAI जो है इन्होंने अनाउंस करा है कि ये एक फाइन लेंगे आपसे, आपके ऊपर एक फाइन लगाएंगे, कितने अमाउंट का, per uncovered branch from October 2017 if the banks fail to open Aadhaar enrolment centre in 10% of branches. देखिए बैंक्स को ये निर्देश दिए गए हैं कि कम से कम अपनी 10% ब्रांचेज में आपको आधार एनरोलमेंट सेंटर खोलने हैं, जहां पे लोग जाके आधार कार्ड बनवा सकते हैं। अगर ऐसा नहीं करते तो ये आपके ऊपर UIDAI एक फ़ाइन लगाएगी। कितना फ़ाइन लगाएगी? ये आपके ऊपर फ़ाइन लगाएगी 20,000 रुपये, 20,000 रुपये पर अनकवर्ड ब्रांच, तो ये फ़ाइन होगा। और UIDAI के जो CEO हैं वो हैं अजय भूषण पांडे। और आप जानते हैं आधार कार्ड UIDAI के अंदर आता है, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि UIDAI का CEO कौन है और चेयरमैन कौन है। चेयरमैन है मिस्टर जे सत्यनारायण। दोनों में से कोई भी पूछ सकते हैं, वैसे चेयरमैन पूछने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो जे सत्यनारायण है UIDAI के चेयरमैन और अजय भूषण पांडे हैं UIDAI के CEO। इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने लॉन्च करा है जल सिरिकी हारात इनिशिएटिव? जल सिरिकी हारात इनिशिएटिव, इसमें जो पानी जहाँ पे होता है, जैसे नदियाँ हैं, ये इनकी पूजा की जाएगी, इनकी प्रेयर की जाएगी, जिससे पानी को बचाया जा सके। और चंद्रबाबू नायडू ने एक प्रोग्राम ये अटेंड करा है, तो ये राज्य है आंध्र प्रदेश, वहाँ के मुख्यमंत्री हैं चंद्रबाबू नायडू। तेलुगु देशम पार्टी इनकी पार्टी का नाम है, TDP, Telugu Desam party. एक और प्रोग्राम पूछ सकते हैं जो चला है आंध्र प्रदेश में, इसका नाम है कृष्णा हाराती, कृष्णा हाराती प्रोग्राम, ये भी आंध्र प्रदेश के अंदर चलाया जा रहा है। इनमें से कौन सा देश है जिसने एक नया कानून बनाया है? वो नया कानून ये है कि ये देश अब तेल नहीं निकालेगा 2040 तक। इस देश में अगर आप हैं तो तेल का उत्पादन या तेल को जमीन या समुद्र से नहीं निकाल सकते 2040 तक। ये देश है फ्रांस। फ्रांस, और जो फ्रांस है वहाँ पे उनकी जो नेशनल कंजम्पशन है उसका सिर्फ 1% वो उनके देश वाला यूज़ करते थे, सारा आयात करते हैं, तो वो 1% भी नहीं निकालेंगे। कहने का मतलब फ्रांस अपना जितना भी पेट्रोल वगैरह सब यूज़ करता है सब बाहर से खरीदता है। पहले सिर्फ 1% अपने देश का यूज़ करता था, अब वो 1% भी नहीं करेगा, अपने देश का तेल बचाना चाहता है। फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं इमैनुअल मैक्रॉन। ये फ्रांस के इतिहास में सबसे यंग, सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति हैं। राजधानी है पेरिस, जो यूनेस्को का हेडक्वार्टर भी है, और फ्रांस में मुद्रा चलती है यूरो और CFP Frank. इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने साइन करा है MOU Rosoboronexport Russia की कंपनी के साथ और एल्कॉम ग्रुप इंडिया के साथ? ये दोनों मिलके जो व्हीकल सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे भारतीय आर्म्ड फोर्सेस को, भारतीय मिलिट्री को, ट्रैक्ड व्हीकल सोल्यूशन। ये इस कंपनी का नाम है Ashok Leyland defence system, Ashok Leyland defence system. और इस कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं विनोद दसारी, अशोक लेलैंड के।
Who has been appointed as the chairman MD of Press Trust of India? PTI यानी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बना है? इनका नाम है विवेक गोयनका। विवेक गोयनका। और मिस्टर एन रवि ये अपॉइंट किए गए हैं वाइस चेयरमैन। इससे पहले थे रियार्ड मैथ्यू। तो ये भी पूछ सकते हैं कि जो इससे पहले थे कौन थे चेयरमैन, तो रियार्ड मैथ्यू थे। भारत में श्रम कानून लाने का प्रयास चल रहा है, लेबर लॉ रिफॉर्म्स। उसके तहत सरकार कितने लेबर एक्ट लेके आएगी 4 लेबर कोड को फ्रेम करके? टोटल लेबर एक्ट कितने हैं? टोटल लेबर एक्ट हैं 38। और बस इसमें इतना याद रखिए, 4 लेबर कोड हैं, जैसे वेजेस के ऊपर है, इंडस्ट्रियल रिलेशंस पे है, सोशल सिक्योरिटी पे है और ऑक्यूपेशनल सेफ्टी पे है। ये है 4 लेबर कोड। मैं रिपीट कर देता हूँ फटाफट, wages, industrial relations, social security और ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ। इस बिल का नाम है कोड ऑन वेजेस बिल 2017 और ये अगस्त में इंट्रोड्यूस किया गया था। हमारे लेबर मिनिस्टर कौन है? संतोष कुमार गंगवार। संतोष कुमार गंगवार। जो इससे पहले लेबर मिनिस्टर थे वो थे बंदारू दत्तात्रेय, इन्होंने अब रिजाइन कर दिया है, बंदारू दत्तात्रेय अब नहीं है। और जो संतोष गंगवार है ये बरेली से सांसद है। इनमें से कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने इनॉग्रेट करा है शहीद लक्ष्मण नायक मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल कोरापुट में? ये कोरापुट नक्सल प्रभावित एरिया है ओडिशा के अंदर। सो आंसर है इसका ओडिशा। और नवीन पटनायक मुख्यमंत्री हैं यहाँ के, डॉक्टर SC Jamir यहाँ के गवर्नर हैं। ये चौथा सरकारी मेडिकल कॉलेज है उड़ीसा के अंदर और इसकी राजधानी है भुवनेश्वर, जहाँ पे एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुई थी। इनमें से कौन सी IIT के वैज्ञानिक हैं जिन्होंने एक implantable bio artificial pancreas model grow किया है 3D silk scaffold के अंदर? पेनक्रियास क्या होता है? जो हमारी बॉडी में इंसुलिन बनाता है, ग्लूकागोन बनाता है, ये सब पेनक्रियास है, हमारी बॉडी में जो शुगर का लेवल मेंटेन करके रखता है। तो एक नकली पेनक्रियास बनाया है इन्होंने 3D silk scaffold के अंदर। ये रिसर्च करके दिखाया है गुवाहाटी के वैज्ञानिकों ने। इनमें से विजया बैंक के नए मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO कौन बने हैं? ये मिस्टर किशोर कुमार संसी को रिप्लेस करेंगे और इनका नाम है RA Shankar Narayanan. इनमें से कौन से देश के वैज्ञानिकों ने एक नकली पत्ती बनाई है, पेड़ की पत्ती होती है जैसे, जो सूरज की किरणों को एब्जॉर्ब कर सकती है और पानी से हाइड्रोजन फ्यूल, हाइड्रोजन ईंधन को बना सकती है? ये रिसर्च करके दिखाया है भारत के वैज्ञानिकों ने। आंसर है इंडिया। और पूछें अगर किसने करा है तो ये करा है CSIR की नेशनल केमिकल लेबोरेटरी पुणे ने। मैं रिपीट करता हूं, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी पुणे ने। पंजाब और महाराष्ट्र का जो कोऑपरेटिव बैंक है उन्होंने अभी अभी कौन सी इंश्योरेंस कंपनी के साथ अनुबंध किया है? इसको बोलते हैं बंक इंश्योरेंस। जब एक इंश्योरेंस कंपनी किसी बैंक के साथ टाई अप करती है और इसमें फ़ायदा ये होता है कि इंश्योरेंस कंपनी जो है वो बैंक के थ्रू अपने प्रोडक्ट्स को सेल करती है, क्योंकि बैंक का कंज्यूमर बेस काफ़ी बड़ा होता है और इंश्योरेंस कंपनी को कमीशन मिल जाता है। ये इन्होंने किया है एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के साथ। एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जिसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और इस कंपनी के CEO हैं क्षितिज जैन। क्षितिज जैन।
अभी अभी ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम का तीसरा एडिशन हुआ, कंडक्ट किया गया, कौन से देश के अंदर किया गया? और ये जगह है व्लादिवोस्तोक, जो दुनिया की सबसे ठंडी जगहों में से एक है। तो ये है रशिया के अंदर। रशिया के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, राजधानी है मॉस्को और मुद्रा है रूबल। इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने अभी अभी एक direct benefit transfer scheme start करी है जिससे डीबीटी को लागू किया जा सके, यानी प्रत्यक्ष हस्तांतरित लाभ जो होता है जिसे बोलते हैं डीबीटी, हस्तांतरण के लिए डायरेक्ट सारी स्कीम्स के अंदर लागू कर दिया है। तो ये राज्य है असम। असम की राजधानी है दिसपुर, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित, मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क भी हैं जैसे सोनई रुपई, जैसे मनास, ओरांग, काजीरंगा, नामेरी इत्यादि। हिमाचल प्रदेश में है Pin Valley National Park, Pin Valley National Park. Rajasthan में है सरिस्का, रणथंबोर, भरतपुर जिसे कियोलाडियो कहते हैं, और इसके अलावा एक और है डेजर्ट नेशनल पार्क है। केरल में है मुख्य पेरियार नेशनल पार्क। इनमें से कौन से शूटर हैं जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता है men's double trap event ISSF world shotgun championship जो मॉस्को के अंदर हुई थी? इनका नाम है अंकुर मित्तल, अंकुर मित्तल। और जूनियर इवेंट में बात करूं तो अहावार रिजवी, ये जो ऑप्शन 3 है अहावार रिजवी, इन्होंने जूनियर इवेंट के अंदर जीता है सिल्वर मेडल सेम इवेंट के अंदर। और भारतीय टीम की जूनियर मेंस डबल टीम ने गोल्ड जीता है। लेकिन आप बस एक प्लेयर याद रखिए mainly, Ankur Mittal. Joint military exercise Bharat और श्रीलंका के बीच अभी अभी हुई विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। और आप बताइए इसका क्या नाम है? इसका नाम है स्लिनेक्स, स्लिनेक्स। और जो स्लिनेक्स है ये 7वीं बार हुई है, ये 2005 में स्टार्ट हुई थी ये, और ये 7वीं बार कंडक्ट की गई भारत और श्रीलंका के बीच में। इनमें से नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन यानी NMDC का चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बना है? क्या नाम है इनका? इनका नाम है बैजेंद्र कुमार। डायरेक्ट क्वेश्चन है, पब्लिक सेक्टर अपॉइंटमेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कौन से फार्मूला 1 ड्राइवर है जिन्होंने इटालियन ग्रां प्री जीत ली है? इटली के प्रधानमंत्री हैं पाओलो जेंटिलोनी और इटली की राजधानी रोम है। रोम के अंदर हेडक्वार्टर किसका है? रोम के अंदर हेडक्वार्टर है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का। और इटली जो है ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्री है, यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट सबसे ज़्यादा है 53। इन ड्राइवर का नाम है ल्यूइस हैमिल्टन और ल्यूइस हैमिल्टन जो है ये मर्सिडीज गाड़ी चलाते हैं। और दूसरे नंबर पे आए मैक्स वर्स्टापन। इनमें से किसने अभी अभी पार्टनरशिप करी है बिलडेस्क नाम की कंपनी के साथ? ये 59 सर्विस प्रोवाइडर्स को भारत QR payment enable करने में मदद करेगी। ये कौन सी कंपनी है? ये कंपनी है वीज़ा। जो अंतरिक्ष जो एस्ट्रोनॉमर होते हैं उन्होंने अभी अभी आइडेंटिफाई करा है दूसरा सबसे ज़्यादा तेज़ घूमने वाला पल्सर। ये एक तरह का स्पेशल स्टार होता है, खास तरह का तारा होता है पल्सर। आप ये बताइए ये कितने चक्कर लगाता है एक मिनट के अंदर? सबसे तेज घूमने वाला दुनिया का तारा है ये, दूसरा सबसे तेज सबसे तेज नहीं, दूसरा सबसे तेज। तो इसकी जो स्पीड है वो है 42,000 रेवोल्यूशन पर मिनट, 42,000 पर मिनट। और इसको नेदरलैंड्स का low frequency array radio telescope, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं LOFAR, उससे खोजा गया है। नेदरलैंड की राजधानी है एम्स्टर्डम। इनमें से कौन सी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है जिसे अभी अभी अप्रूवल मिल गया है Securities and Exchange Board of India द्वारा? मैं रिपीट करता हूं, कौन सी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है जिसे अप्रूवल मिल गया है सेबी द्वारा? अब ये अपना IPO शुरू कर सकती है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, पैसा उठा सकती है, लेकिन 8400 करोड़ तक का। तो ये मिला है SBI life insurance को, SBI life insurance. और एक और चीज़, जो ICICI company है, ICICI Lombard general insurance company, उसे भी अप्रूवल मिल गया है 6000 करोड़ तक का। तो दोनों याद रखिए, अगर पूछें 8400 करोड़ तो आंसर है SBI, और अगर 6400 तो आंसर है 6000 करोड़ तो आंसर है ICICI Lombard. और एक और इंपॉर्टेंट चीज़, रिलायंस जनरल इंश्योरेंस कंपनी जो है इसे Insurance Regulatory Development Authority of India से इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिल गया है, और इरडाई के चेयरमैन है TS Vijayan. और एक इंपॉर्टेंट बात यह, भारत में दो बैंक हैं जो डोमेस्टिक सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक है, ICICI और SBI। अब तीसरा बैंक भी जुड़ गया है HDFC। इनमें से किस व्यक्ति ने Indian Chambers of Commerce Industry यानी FICCI, Federation of Indian Chambers of Commerce Industry का सेक्रेटरी जनरल इसे इन्हें बनाया गया है? ये मशहूर इकोनॉमिस्ट हैं और पहले इकोनॉमिक सलाहकार भी थे, इनका नाम है प्रोफेसर संजय बारू। इनमें से कौन सा देश है जो ड्रीमर्स प्रोग्राम अपना ख़त्म कर रहा है, जिसके हिसाब से जो यंग इमिग्रेंट्स हैं इस कंट्री में, वो जो बच्चे हैं जैसे उन्हें प्रोटेक्ट किया जाता था, तो बच्चों की श्रेणी में रख के उन्हें प्रोटेक्ट किया जाता था इलीगली। तो ड्रीमर्स प्रोग्राम ख़त्म करने वाला जो देश है वो है USA। और ये जो प्रोग्राम है इसे बोलते हैं deferred action for childhood arrival. इसको ओबामा ने शुरू किया था, लेकिन जो ट्रंप हैं वो ये कहते हैं कि कोई भी इमिग्रेंट या रेफ्यूजी दूसरे कंट्री से नहीं आने चाहिए। दिलीप ट्रॉफी ये कानपुर में और लखनऊ में चल रही है, ये कौन से स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है? और इसमें 4 मैच खेले जाएंगे 3 टीम्स के द्वारा। और 3 टीम कौन सी हैं? एक तो है इंडिया ब्लू जिसके कैप्टन है सुरेश रैना, एक है इंडिया रेड जिसके कैप्टन है अभिनव मुकुंद, और एक है इंडिया ग्रीन जिसके कैप्टन है पार्थिव पटेल। तो ये बात हो रही है क्रिकेट की। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने $250 मिलियन की फंडिंग उठाई है सॉफ्ट बैंक विजन फंड से? सॉफ्ट बैंक जो कंपनी है ये जापान की कंपनी है और ये टेलीकॉम कंपनी है वहाँ की। तो इस कंपनी ने इन्वेस्ट करा है अभी अभी ओयो रूम्स के अंदर। ओयो रूम्स के जो फाउंडर हैं और जो CEO हैं वो हैं रितेश अग्रवाल। रितेश अग्रवाल। एक और बात याद रखिए, सॉफ्ट बैंक ने एक और कंपनी में इन्वेस्ट करा हुआ है, वो है फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट ने भी बहुत बड़ी फंडिंग उठाई थी सॉफ्ट बैंक से, और फ्लिपकार्ट कंपनी के जो CEO हैं वो है कल्याण कृष्णमूर्ति।
इनमें से कौन सा देश है जो होस्ट कर रहा है 2019 का कॉमनवेल्थ यूथ जूनियर और सीनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप, यानी भारोत्तोलन की जो प्रतियोगिता होगी वो कॉमनवेल्थ की कौन से कंट्री में होगी? ये होस्ट कर रहा है इंडिया, इंडिया होस्ट कर रहा है। और अभी का जो करंट एडिशन है, मैं तो 2019 की बात कर रहा हूँ, अभी अभी जो चल रहा है वो हो रहा है गोल्ड कोस्ट में। गोल्ड कोस्ट कहाँ पे है, कमेंट्स में लिख के बताओ कहाँ है गोल्ड कोस्ट। और एक और इंपॉर्टेंट बात, भारत के दो वेट लिफ्टर हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। एक तो है साइखोम मीराबाई चानू, साइखोम मीराबाई चानू, और एक है के संजीता चानू। दोनों का नाम सरनेम चानू है, लेकिन एक है मीराबाई चानू और एक है संजीता चानू, दोनों ने गोल्ड मेडल जीता है। भारतीय संचार निगम लिमिटेड जो हमारी सरकारी टेलीकॉम कंपनी है, उन्होंने एक एग्रीमेंट करा है कौन सी कंपनी के साथ? ये दोनों मिलके 5G और इंटरनेट ऑफ थिंग्स भारत में लाने का प्रयत्न करेंगे। तो ये कंपनी है कोरियांट, कोरियांट नाम की कंपनी है। BSNL के चेयरमैन कौन है? BSNL के चेयरमैन है अनुपम श्रीवास्तव। तो ये सारी सरकारी अपॉइंटमेंट जो होती है याद रखिए, जैसे फिक्की है या सेबी है, सारे बैंक्स हैं, सरकारी, सिर्फ सरकारी एग्जाम में आती है, प्राइवेट नहीं आती। इनमें से कौन सा ऐप है जो जिसमें एक इंटीग्रेटेड ट्रेसेबिलिटी सिस्टम है जिसे लॉन्च करा है APEDA ने? APEDA क्या होता है? Agricultural and processed food products export development authority, जिसको बोलते हैं APEDA। तो इन्होंने इसका नाम रखा है हॉर्टीनेट, हॉर्टीनेट। और हमारी कॉमर्स सेक्रेटरी कौन है? कॉमर्स सेक्रेटरी हैं रीता टियोटिया, रीता टियोटिया। अब आपसे एक सवाल पूछता हूं, चलिए, हमारी जो कॉमर्स मिनिस्टर है, पहले थी निर्मला सीतारमन, ठीक है, अब ये डिफेंस मिनिस्टर बन गई हैं, तो इनका स्थान किसने लिया है? कौन है भारत के कॉमर्स मिनिस्टर? और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री में थे, और जो मिनिस्ट्री इन्होंने छोड़ी है वो पीयूष गोयल ने ले ली है। कमेंट्स में लिख के बताओ। इनमें से कौन सा देश है जिसने एक इन्वेस्टिगेशन शुरू करा है कि ये जो देश है ये कहता है कि स्टेनलेस स्टील जो चाइना और भारत से आता है वो डंपिंग करता है, मतलब भारत और चाइना हमारे देश में स्टील की डंपिंग करता है, ऐसा इस देश ने इल्ज़ाम लगाया है, और ये देश है अमेरिका। तो इसमें इन्वेस्टिगेशन इसने स्टार्ट कर दी है। सरकार ने अभी अभी कुछ नए रिफॉर्म्स अप्रूव करे हैं इंडियन आर्मी के अंदर, जिससे भारत की कॉम्बैट कैपेबिलिटी यानी हमारी जो लड़ने की क्षमता है वो बढ़ा सके। इस कमेटी का नाम क्या था? इस कमेटी पे हमने एक अलग से पूरा वीडियो भी दिया है। इस कमेटी का नाम था lieutenant general DB Shekatkar committee, और इसके ज़्यादातर जो प्रोविजन थे वो मान लिए गए। येस बैंक, इन्होंने एक चार्टर साइन किया है कौन से भारतीय इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट IIM के साथ। ये अब क्लाइमेट लिटरेसी शुरू करेंगे, यानी जो जलवायु परिवर्तन है उसको रोकने के लिए जो शिक्षा दी जाएगी वो करेंगे, जिससे हम क्लाइमेट के बारे में सेंसिटाइज हों, हम जलवायु परिवर्तन को रोकें, पर्यावरण की रक्षा करें। ये IIM है, IIM Lucknow, IIM Lucknow. Yes bank के जो CEO हैं वो हैं राणा कपूर, इस बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में।
इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ये अब तक के सबसे रिकॉर्ड पे पहुंच गया हाई, 398 बिलियन, 400 बिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व पड़ा हुआ है हमारे पास। यानी कि हमारे पास अगर इसीलिए हमारे पास अगर कहीं इन्फ्लेशन या कोई रिसेशन आता है तो हम उतना अफेक्ट नहीं होते, खासकर रिसेशन से, क्योंकि हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो ये बताइए, ये चार कैटेगरी होती हैं फॉरेक्स रिजर्व के अंदर, इनमें से कौन सी वो कैटेगरी नहीं है? Special drawing rights, gold, debt instrument या रिजर्व ट्रांसपोजिशन। सो आंसर है डेट इंस्ट्रूमेंट। डेट इंस्ट्रूमेंट इसमें नहीं होते। और इसकी जगह कौन सा होता है चौथा? वो है foreign currency asset. Foreign currency asset, special drawing right, gold और रिजर्व ट्रांसपोजिशन। अमेजॉन जो कंपनी है, इन्होंने अनाउंस करा है अपना पार्टनरशिप अक्षय पत्र फाउंडेशन के साथ। ये दोनों मिलके लागू करेंगे क्षीर भाग्य योजना। कौन से शहर में करेंगे ये योजना शुरू करेंगे ये दोनों मिलके, और जहां ये करेंगे वो है बेंगलुरु। अब इसमें ये समझ लीजिए कि ये स्कीम क्या है। देखिए, इसमें जो स्कूल के बच्चे हैं उन्हें हफ्ते में 5 दिन एक गिलास दूध दिया जाएगा और ये दूध कर्नाटक मिल्क फेडरेशन प्रोवाइड करेगा। तो आंसर है बेंगलुरु, कर्नाटक की राजधानी। कर्नाटक जो है वहाँ पे है आंशी नेशनल पार्क, कुद्रेमुखा, बनरगट्टा, बांदीपुर, नागरहोले और डांडेली, ये सब इंपॉर्टेंट है। कर्नाटक में सबसे ज़्यादा टाइगर है, सबसे ज़्यादा एलिफेंट है भारत के अंदर। अमेजॉन कंपनी के जो CEO हैं वो हैं जेफ बेजोस। इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च करी है नेशनल न्यूट्रिशन स्ट्रेटेजी, जिसका पर्पज़ ये है कि भारत में हर बच्चा, हर एडोलेसेंट गर्ल और हर महिला, उन्हें प्रॉपर पोषण मिलना चाहिए, खाना मिलना चाहिए 2022 तक। ये किसने लॉन्च करा है? ये करा है नीति आयोग ने। नीति आयोग के वाइस चेयरमैन है राजीव कुमार, नए बने, अरविंद पगड़िया की जगह ली इन्होंने, और चेयरमैन है प्रधानमंत्री मोदी और CEO है अमिताभ कांत। नीति आयोग ने लॉन्च करी गई है और इसका जो स्ट्रेटेजी डॉक्यूमेंट है वो रिलीज करा है MS Swaminathan ने। MS Swaminathan जो हैं ये भारत में इन्हें ग्रीन रेवोल्यूशन का फादर बोलते हैं और पूरी दुनिया में ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर थे नॉर्मन बोरलॉग। तिरुओनम ये सेलिब्रेट किया गया धूमधाम से, ना सिर्फ भारत में पूरी दुनिया में। ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है कौन से राज्य का? तो ये काफ़ी आसान सवाल है, ये फेस्टिवल है केरल का, केरल का। MHA ने अभी अभी जो फाइनेंशियल पावर है director general of armed police force वो बढ़ा दी है, उनकी ताकत बढ़ा दी है 10 करोड़ रुपए से कितनी कर दी है। कहने का मतलब जो हमारी आर्म्ड फोर्सेज हैं, आर्म्ड पुलिस फोर्सेज, मैं बात कर रहा हूँ मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की, गृह मंत्रालय की, इन्होंने हमारे जो पुलिस फोर्स हैं, आर्म्ड पुलिस फोर्स, उनमें जो डायरेक्टर जनरल होते हैं उनकी ताकत पहले थी 10 करोड़ रुपए तक के वो प्रोजेक्ट अपनी मर्जी से एग्जीक्यूट कर सकते थे, परंतु अब ये बढ़ा के कितना कर दिया है, अब कर दिया 10 करोड़ से बढ़ा के 15 करोड़। अब आपसे मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट टेबल आपको बताता हूँ। ये टेबल अगर आपको याद है तो 2 नंबर कहीं नहीं जा रहे। CRPF के डायरेक्टर जनरल हैं राजीव राय भटनागर, BSF के हैं KK Sharma, CISF के हैं OP Singh, ITBP यानी Indo Tibetan police force, border police force के RK Pachnanda, 90,000 लोग हैं Indo Tibetan border police force में। CISF बोलते हैं सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स जो एयरपोर्ट वगैरह पे हमारी रक्षा करती है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बोलते हैं जो सीमा सुरक्षा बल है जो बॉर्डर वगैरह पे, और CRPF होता है central reserve police force. SSB Archana Ramasundaram, national security guard जो है सुधीर प्रताप सिंह, असम राइफल के हेड हैं शौकीन चौहान, NIA के हैं नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी के हैं शरद कुमार, और इंटेलिजेंस ब्यूरो के हैं राजीव जैन। ये अगर आपको याद है हमारी सारी आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के, तो आपके 2 नंबर तो पक्के हैं। इनमें से कौन सा राज्य है जिसने एक एग्रीमेंट करा है डेयरीज के साथ? इस राज्य में जो डेयरी है दूध की, उनके साथ एग्रीमेंट करा है। ये एग्रीमेंट ये है कि जो आंगनबाड़ी के बच्चे होते हैं, आंगनबाड़ी, देखिए भारत में 27 लाख आंगनबाड़ी वर्कर हैं, उनके बच्चों को प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलना चाहिए, कुपोषण का शिकार वो नहीं होने चाहिए। इसके लिए इस राज्य ने उनके साथ अनुबंध किया है। कौन सा राज्य है ये? ये राज्य है गुजरात। गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी, और गुजरात में ही है अमूल। अमूल गुजरात में एक जगह है आनंद, आनंद को बोलते हैं हम milk city of India. Petronet LNG, ये एक liquefied natural gas import terminal बना रहा है, कहाँ पे? मैं रिपीट करता हूँ, पेट्रोनेट LNG जो कंपनी है ये एक liquefied natural gas LNG import terminal बना रहा है, कहाँ पे, कौन से देश में बना रहा है? ये बना रहा है श्रीलंका में। और ये एक तरह से भारत और श्रीलंका के जो रिश्ते हैं वो मजबूत करेगा। इसमें जापान भी मदद कर रहा है, श्रीलंका भी मदद कर रहा है, भारत भी, और कोलंबो के पास बनेगा ये। श्रीलंका में एक बंदरगाह भी है ट्रिनकोमाली, जो भारत बना रहा है, और चाइना बना रहा है हम्पनटोटा। EESL यानी energy efficiency savers limited company है जो उजाला स्कीम भारत में जिन्होंने इंप्लीमेंट करी है। अब इन्होंने कौन से देश में, तो आंसर यहाँ है मलेशिया। मलेशिया में भी लॉन्च कर दिया उजाला, यानी Unnat Jyoti for affordable LEDs for all, यानी कहने का मतलब जो बिजली बचाएगी, जिसमें हमारी स्कीम ये है 77 करोड़ बल्ब हम रिप्लेस करेंगे उजाला स्कीम के तहत LED bulb से, ये हमारी बिजली बचाएगी। अब ये बताइए कि मलेशिया में कहाँ लॉन्च करी है ये? मलेशिया में लॉन्च करी है मलाका में, मलाका। और मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर। करेंसी भी पूछते हैं मलेशिया की काफ़ी, रिंगिट, RINGGIT ringgit. और नजीब रजाक ये है मलेशिया के प्रधानमंत्री जो भारत भी आए थे इसी साल। इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने हाइपरलूप ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी यानी HTT के साथ हाथ मिलाया है? ये अब मिलके भारत का पहला हाइपरलूप प्रोजेक्ट उसको इंप्लीमेंट करेंगे, लागू करेंगे। तो ये कनेक्ट करेगा हाइपरलूप विजयवाड़ा को अमरावती से। तो विजयवाड़ा अमरावती कहाँ है? आंध्र प्रदेश। अमरावती तो आंध्र प्रदेश की राजधानी है। और 35 किलोमीटर का डिस्टेंस सिर्फ 5 मिनट में ट्रैवल हो जाएगा हाइपरलूप से, याद रखिए। इनमें से किसने अभी अभी वुमेन सिंगल इवेंट जीता? अमेरिका का जो कैरम बोर्ड का टूर्नामेंट हुआ था, US open grand slam carrom, ये एक इंडियन ने जीता है, ये बहुत बड़ी बात है। और इनका नाम है तेजस्वी दुदुका, तेजस्वी दुदुका। और अगर मैं मेंस सेक्शन की बात करूं तो सेकंड पोजीशन और फर्स्ट दोनों इंडियन हैं। सेकंड आई है अनिल कुमार, इन्होंने जीता है सिल्वर रजत पदक और गोल्ड मेडल मिला है, यानी फर्स्ट पोजीशन मिली है नेशनल चैंपियन, पूर्व नेशनल चैंपियन जिनका नाम है राधा कृष्णन।
सरकार ने अभी अभी नोटिफिकेशन दिया है कि जो GST cess है वो मिड और लार्ज कार पे 15% से बढ़ा के कितना कर दिया जाएगा? ये कर दिया जाएगा 25%। 25%। इनमें से कौन से पहलवान है, रेसलर हैं जिन्हें 25 लाख रुपए का इनाम मिला है, उन्हें कंपनसेशन मिला है, क्योंकि इन्हें 2002 के जो 14वें एशियन खेल हुए थे साउथ कोरिया में, उन्हें पार्टिसिपेट नहीं करने दिया था और ये गलत तरीके से इन्हें रोका गया था। इसके लिए 25 लाख रुपए का इन्हें ये मिला है। तो ये दिल्ली हाईकोर्ट का ऑर्डर था। रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी WFI को पे करना पड़ेगा। ये रेसलर हैं सतीश कुमार। सतीश कुमार के साथ नाइंसाफी हुई थी, लेकिन कोर्ट ने अब कहा है कि 25 लाख का इन्हें मुआवजा दो, और इन्होंने 2006 के कॉमनवेल्थ में गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अभी अभी किताब आई है, ये क्वेश्चन बुक्स एंड ऑथर से है, भारत दुनिया को किस तरह देखता है, कौटिल्य से लेकर 21वीं सदी तक का विश्लेषण, how India sees the world, Kautilya to the 21st century. इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है भारत के पूर्व फॉरेन सेक्रेटरी श्याम शरण ने। श्याम शरण, इसको खुद पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने लॉन्च करा है और इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पाकिस्तान के साथ हमारे रिश्ते हैं उन पर भी चर्चा हुई है। वेटिकन ने अभी अभी मदर टेरेसा को दूसरा patron saint of the archdiocese घोषित करा, लेकिन ये कहाँ का सेंट, मतलब पैट्रॉन सेंट कहाँ का, कौन से एरिया का? तो ये है कैलकटा। इनका जो नाम है वो अब जब भी आर्च डियोसेस प्रेयर होगी उसके अंदर अब इनका नाम मेंशन किया जाएगा, याद रखिए। और अगर पूछें कि पहले patron saint of the archdiocese कौन है, तो वो है Saint Francis Xavier, Saint Francis Xavier. और दूसरी है मदर टेरेसा। तो भारत के लिए बहुत गर्व की बात है। अब आपके लिए आज का तीसरा सवाल, मदर टेरेसा जी का जन्म कौन से देश में हुआ था? क्या आप बता सकते हैं कमेंट्स में लिख के? इनमें से National Authority of Chemical Weapons Convention यानी NACWC का चेयरपर्सन किसे बनाया गया है? तो इसके चेयरपर्सन बने हैं इंद्रजीत सिंह। भारत जो है वो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहा है, युद्ध अभ्यास कहाँ पे कर रहा है? युद्ध अभ्यास हम अमेरिका के साथ करते हैं, आप जानते हैं। इस बार ये 13वां युद्ध अभ्यास होगा एक्सरसाइज, और ये हम कर रहे हैं वॉशिंगटन DC में। ये 14 से लेके 27 सितंबर तक होगी। इनमें से कौन सा बैंक है जिन्होंने एक अपना खुद का रोबोट बनाया है, चैटबॉट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बेस्ड है कस्टमर्स की सुविधा के लिए? तो क्या नाम है इसका चैटबॉट का? जो चैटबॉट है ये बताइए, ये कौन से बैंक ने बनाया है, बस इतना बता दीजिए। ये बनाया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। State Bank of India SBI, इसकी चेयरमैन अरुंधति भट्टाचार्य, और इसका इन्होंने नाम रखा है SBI intelligent assistant यानी SIA। और इससे पहले दो बैंक ऑलरेडी ये बना चुके हैं, ICICI bank और HDFC bank.
इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने एक MOU sign करा है गूगल के साथ डिजिटल लिटरेसी को प्रमोट करने के लिए, यानी जो डिजिटल साक्षरता है उसको गूगल प्रमोट करेगा इस राज्य में। ये राज्य है गुजरात और इसका नाम रखा है डिजिटल गुजरात मूवमेंट। गूगल के CEO Indian है, उनका नाम है सुंदर पिचाई। इनमें से किसने जीता है एसोचैम द्वारा दिया हुआ सर्विसेज एक्सीलेंस अवार्ड, यानी Associated Chambers of Commerce and Industry of India का सर्विसेज एक्सीलेंस अवार्ड। यह अवार्ड जीता है गिफ्ट सिटी ने, गुजरात में जो गिफ्ट सिटी है। और अगर पूछें मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO कौन है गिफ्ट सिटी के, तो ये हैं अजय पांडे। अजय पांडे। सरकार ने अभी अभी एक्सेप्ट करे हैं रिकमेंडेशन के, ये किसके करे हैं, कौन सी कमेटी है? इन्होंने ये कहा है कि जो सिविलियंस हैं उनको इक्वालिटी मिलनी चाहिए पेमेंट रिलेटेड, जो डिसेबिलिटी है, grant of disability to the grant forces. कहने का मतलब जो सेना से जुड़े हुए लोग हैं उन्हें उतना ही ग्रांट मिलना चाहिए अपंगता के लिए, उतना मुआवजा मिलना चाहिए जितना सिविलियंस को मिलता है। तो ये कौन सी कमेटी ने कहा है? ये कहा है नेशनल एनोमली कमेटी ने, नेशनल एनोमली कमेटी। CSO यानी सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस के हिसाब से इनमें से कौन से राज्य की सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट एक्सपेंडिंग इकोनॉमी है रही फाइनेंशियल ईयर 2016 में, वित्तीय वर्ष 2016 में? ये राज्य है अरुणाचल प्रदेश। इसके मुख्यमंत्री बीजेपी के हैं पेमा खंडू, और इसका जो जीडीपी है, स्टेट जीडीपी, वो ग्रो करा 16.5%। दूसरे नंबर पे था जम्मू कश्मीर 14.7%, और तीसरे नंबर पे गोवा, फिर गुजरात और फिर आंध्र प्रदेश। साइज के हिसाब से अगर बात करें तो ऑफकोर्स पहले नंबर पे महाराष्ट्र ही रहेगा, और दूसरे नंबर पे था महाराष्ट्र के बाद तमिलनाडु, तीसरे पे था गुजरात। इनमें से किसे सरस्वती सम्मान साहित्य पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया 2016 के लिए? क्या नाम है इनका? इनका नाम है महाबलेश्वर सैल। महाबलेश्वर सैल, इन्होंने किताब लिखी है जिसका नाम है हौथान, और ये कोंकणी में लिखते हैं जो गोवा की राजकीय भाषा है। इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने लॉन्च करा है ज्ञान कुंज नाम का प्रोजेक्ट? इसमें टोटल खर्चा किया जाएगा एक स्कूल के ऊपर 2,22,000, और ये लॉन्च किया गया एक स्कूल में जिसका नाम है शाहपुर प्राइमरी स्कूल गांधीनगर के अंदर। टोटल पैसा खर्च होगा 35 करोड़ 85 लाख रुपए। और इस राज्य के गवर्नर हैं ओम प्रकाश कोहली। नहीं, ये मध्य प्रदेश नहीं है, ये है गुजरात। मध्य प्रदेश के गवर्नर भी ओम प्रकाश कोहली हैं, उनको एडिशनल चार्ज है। तो ये है गुजरात जिन्होंने लॉन्च करा है ज्ञान कुंज प्रोजेक्ट। भारत ने अभी अभी आधारशिला रखी पेंशन पेइंग ऑफिस की, PPO बनेगा जो 45,000 इंडियन आर्मी गोरखा पेंशनर्स को सर्व करेगा और उनके परिवारों को। यानी जो इंडियन आर्मी का गोरखा जो बटालियन है, रेजिमेंट है, उनके जो पेंशनर है उनकी फैमिलीज को सर्व करेगा। ये है पेंशन पेइंग ऑफिस। ये कहाँ पे इसकी आधारशिला रखी गई? इसकी आधारशिला रखी गई काठमांडू के अंदर। काठमांडू के अंदर कहाँ अगर पूछें तो जगह है बटवाल। और भारत के राजदूत कौन है नेपाल में? मंजीव पुरी।
इन्होंने आधारशिला रखी। मंजीव पुरी भारत के राजदूत है नेपाल में। इनमें से कौन सी कंपनी है जिन्होंने लॉन्च करा है जीएसटी एडवांटेज, जिससे जो छोटे बिजनेस हैं वो अपना जीएसटी रिटर्न फाइल कर सकें, small and medium enterprises. GST advantage नाम का एक पोर्टल इन्होंने लॉन्च करा है। ये लॉन्च करा है एयरटेल बिजनेस ने, एयरटेल बिजनेस, इन्होंने ये क्लियर टैक्स के साथ मिलकर लॉन्च करा है। मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो है हमारे ministry of development of north east region, यानी DONRER बोलते हैं, development of north eastern region, उत्तर पूर्वी राज्यों के विकास के लिए जो हमारा मंत्रालय है उसके मिनिस्टर ऑफ स्टेट है जितेंद्र सिंह। इन्होंने अभी अभी एक त्यौहार लॉन्च करा है नॉर्थ ईस्ट कॉलिंग, यानी नॉर्थ ईस्ट तुम्हें बुला रहा है। ये कहाँ पे लॉन्च करा है इन्होंने? इसको लॉन्च करा गया नई दिल्ली के अंदर, इंडिया गेट के ऊपर ये हुआ। भारत ने अभी अभी अनाउंस करा है ये स्कॉलरशिप देगा 20 बच्चों को। कौन से देश के 20 बच्चे हैं इन्हें स्कॉलरशिप मिलेगी hindi पढ़ने के लिए? ये बच्चे हैं श्रीलंका के, श्रीलंका के बच्चे हैं। और भारत के जो राजदूत हैं श्रीलंका में, उनका नाम है तरनजीत संधू, तरनजीत सिंह संधू। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने अभी अभी अनाउंस करा है 1 करोड़ रुपए का पुरस्कार देंगे अर्जुन अवार्डी वेनम ज्योति सुरेखा को। ये कौन सा खेल खेलती हैं जिसमें उन्होंने आंध्र प्रदेश का नाम ऊंचा करा है? ये है तीरंदाज, आर्चरी करती हैं ये। और अब आपसे एक डिफिकल्ट सवाल पूछता हूं, भारत की बहुत फेमस आर्चर हैं बोम्बाइला देवी। कमेंट्स में लिख के बताओ बोम्बाइला देवी कौन से राज्य की हैं, कमेंट्स में लिख के बताओ। IBM जो दुनिया की सबसे बड़ी IT company है, सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी है IBM, इन्होंने 240 मिलियन डॉलर का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च लैब बनाया है। कौन सी यूनिवर्सिटी के अंदर बनाया है? ये यूनिवर्सिटी है MIT, Massachusetts Institute of Technology, Massachusetts Institute of Technology. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं, इन्होंने एक अनाउंस करा है, एक ग्रांट मिलेगा ग्रेटिस वीज़ा, यानी कि जो ग्रेटिस वीज़ा है उसको इन्होंने अपना रेटिफिकेशन दे दिया, अपनी मंजूरी दे दी है। ये कौन से देश के सिटीजन्स के लिए है? ये सिटीजन है म्यांमार के। म्यांमार की राजधानी है नेपीडाओ, म्यांमार का पुराना नाम है बर्मा और पुरानी राजधानी थी यंगून। और ये म्यांमार में अभी गए थे नरेंद्र मोदी। ग्रेटिस का मतलब होता है free of cost, free of cost, कोई पैसा नहीं लगेगा, कोई पैसा नहीं लगेगा। और ये भी डिसाइड किया गया कि 40 म्यांमार के नागरिक जो भारत की जेलों में बंद हैं उन्हें भी छोड़ा जाएगा। भारत ने अभी अभी एक अपना offshore patrol vessel Varun, patrol vessel मतलब होता है जो निगरानी रखने के काम आता है, इसका नाम है वरुण। ये कौन से देश को दिया है? ये दिया है इन्होंने श्रीलंका को, श्रीलंका को। और दो ऑफशोर पेट्रोल वेसल हैं जो अभी तक श्रीलंका को दिए हैं, एक तो है वराहा और एक है विग्राहा। तो उसके बाद अब ये अगला है, इसका नाम है वरुण। इससे पहले दो श्रीलंका को हम दे चुके हैं, वराहा और विग्राहा। इसकी कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरी कोट्टे, प्रेसिडेंट है मित्रीपाला सिरिसेना और प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे।
गौरी लंकेश, इनको मार दिया, इनकी हत्या कर दी, 7 बुलेट मारे, 3 इनकी बॉडी में चले गए। और ये एक बहुत मशहूर पत्रकार थी। ये कौन सी भाषा में लिखती थी? इनका नाम था गौरी लंकेश पत्रिके। ये कौन सी भाषा में लिखती थी? ये लिखती थी कन्नड़ के अंदर। इनके जो पिता थे वो भी बहुत मशहूर जर्नलिस्ट थे। इनमें से कौन से राज्य ने ये डिसाइड करा है कि हम एक बहुत ही विश्व स्तर का मॉडर्न कैरियर सेंटर बनाएंगे जहां पे बच्चों को कैरियर काउंसलिंग दी जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट? ये बनाया है असम ने। अमेरिका ने एक कंडीशनल मिलिट्री असिस्टेंस कितने अमाउंट की दी है पाकिस्तान को? यानी पाकिस्तान को शर्तिया तौर पर एक मिलिट्री असिस्टेंस दी जाएगी आतंकवाद को ख़त्म करने के लिए। ये कितने रुपए की अनाउंस करी अमेरिका ने? 225 मिलियन डॉलर। और ये तभी मिलेगी अगर वो टेररिज्म के खिलाफ, जो पाकिस्तान के इंटरनल टेरर नेटवर्क है, उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने data management company data wave को खरीद लिया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्विजिशन है। ये खरीदा है HCL technology ने, जिसका हेडक्वार्टर है नोएडा में। और इस कंपनी के जो फाउंडर हैं वो हैं शिव नदार और अर्जुन मल्होत्रा। इस कंपनी के CEO हैं मिस्टर सी विजय कुमार और डेटावेव कंपनी के CEO हैं अगर पूछें तो मार्क बटरवर्थ। ये यूके की कंपनी है, बस इतना याद रख लो, डेटावेव। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसे 1200 करोड़ रुपए का हाईवे कॉन्ट्रैक्ट दिया है म्यांमार ने, म्यांमार के लिए NHAI ने, यानी national highway authority of India जो है रोड बनाने के लिए उन्होंने 1200 करोड़ रुपए का रोड का प्रोजेक्ट है म्यांमार के अंदर। ये कौन सी कंपनी को अवार्ड किया है? ये कंपनी है पुंज वराहा। ये बनाएगी, 1200 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट इन्हें मिला इसके लिए। ये जॉइंट वेंचर है पुंज लॉयड और वराहा इंफ्रास्ट्रक्चर के बीच में। NHAI होता है national highway authority of India, इसके चेयरमैन है दीपक कुमार। इनमें से कौन सी कंपनी है जिन्हें सेबी ने 10 साल के लिए बैन कर दिया है सिक्योरिटीज मार्केट से, क्योंकि ये अपने जो इन्वेस्टर हैं उनकी शिकायतों का निवारण नहीं कर पा रही थी? तो ये कंपनी कौन सी है? ओरियन। 10 साल के लिए सिक्योरिटीज मार्केट से बैन। नीति आयोग जो है इन्होंने एक टास्क फोर्स बनाया है जिससे भारत का जो निर्यात विभाग है, भारत के निर्यात, उनमें रोजगार जनरेट किया जा सके। इस टास्क फोर्स के हेड कौन बनाए गए हैं? इसके हेड बनाए हैं नीति आयोग के वाइस चेयरमैन राजीव कुमार, और ये रिपोर्ट सबमिट करेंगे प्रधानमंत्री को नवंबर में। इनमें से भारत के 2 बैडमिंटन प्लेयर कौन हैं जिन्होंने मिक्स डबल टाइटल जीता है? मिक्स डबल में एक मेल होता है, एक फीमेल होती है। 2017 हेले ओपन इंटरनेशनल चैलेंज जो लिवाडिया में हुआ ग्रीस में, ग्रीस की राजधानी एथेंस है जहां पे 2004 के ओलंपिक खेल खेले गए थे, और पहले ओलंपिक खेल दुनिया के हुए थे 1896 में, वो भी एथेंस के अंदर हुए थे। तो एथेंस में 2 बार ओलंपिक खेल हुए, 2004 और 1896। और इन ओलंपिक्स में राज्यवर्धन सिंह राठौर जो अभी अभी नए खेल मंत्री बने, उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। तो ये 2 बैडमिंटन प्लेयर कौन है भारत के? रोहन कपूर और कुहू गर्ग। सो आंसर है 1 and 4।
इनमें से कौन सा इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप है जिसने लॉन्च करा है एक अपना ऐप बिजनेसेस के लिए? बिजनेसेस के लिए ऐप लॉन्च करा है, ये लॉन्च करा है व्हाट्सएप ने। व्हाट्सएप ने अपना एक, अभी इसका पायलट टेस्टिंग चल रहा है, और व्हाट्सएप जो है ये एक ग्रीन कलर का चेक मार्क देगी, बैज। जैसे आपने फेसबुक पे देखा होगा जो वेरीफाइड अकाउंट होते हैं उन पर टिक मार्क आता है, यूट्यूब पे भी टिक मार्क आता है, व्हाट्सएप पे भी आया करेगा वेरीफाइड अकाउंट के लिए। इनमें से कौन से देश के वैज्ञानिक हैं जिन्होंने एक मॉडल तैयार करा है जो ये बता पाएगा कि मौसम बदलने के साथ साथ कितने डेंगू के केसेस हो सकते हैं, यानी डेंगू पे एक तरह की सतर्कता देगा। ये कौन से देश ने करा है? ये करा है भारत ने। जो डेंगू है ये एडीस नाम का मच्छर होता है, AEDS, Aedes aegypti, उसके काटने से फैलता है, वैसे वायरस से फैलता है, लेकिन इस वायरस को लेकर उड़ता है एडीस इजिप्टी। इनमें से फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप जो भारत में हो रहा है, इसका ऑफिशियल गाना लॉन्च हुआ है। क्या नाम है उस गाने का? इस गाने का नाम है करके दिखा दे गोल, करके दिखा दे गोल। और इसको लिखा है अमिताभ भट्टाचार्य ने, अमिताभ भट्टाचार्य ने, और इसको कंपोज करा है प्रीतम ने। एक और चीज़, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं प्रफुल्ल पटेल, प्रफुल्ल पटेल। और वर्ल्ड कप जो है ये खेला जाएगा फाइनल सॉल्ट लेक स्टेडियम में, कोलकाता में। इनमें से स्टार इंडिया की डिजिटल शाखा कौन सी है जिसमें इन्होंने 1200 करोड़ रुपए का धन इन्वेस्ट करा है? इसका नाम है हॉटस्टार, हॉटस्टार। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने अभी अभी नर्मदा महोत्सव यात्रा शुरू करी है सुरेंद्र नगर से। ये कौन सा डैम अभी बन के पूरा हो गया है नर्मदा नदी के ऊपर? ये डैम है सरदार सरोवर डैम। और 84 नर्मदा रथ हैं जो पूरे राज्य में निकाले जाएंगे। और ये खत्म कहाँ पे होगी यात्रा? ये खत्म होगी दाभोई में, जो है वडोदरा के अंदर। इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने $10 मिलियन इन्वेस्ट करे हैं इक्विटी के रूप में पावर टू SME के अंदर, power to small and medium enterprises नाम के प्रोजेक्ट में? ये ऑर्गेनाइजेशन है IFC, IFC। और IFC के CEO हैं फिलिप हाउरियू, वॉशिंगटन में इसका हेडक्वार्टर है। कितने MOU Bharat ने साइन करे अभी अभी म्यांमार के साथ? प्रधानमंत्री मोदी 3 दिवसीय म्यांमार की यात्रा पे गए थे। और एक बात याद रखिए, यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है हतिन कयाओ, लेकिन de facto leader Aung San Suu Kyi हैं। लेकिन ये वही सोनिया गांधी और मनमोहन सिंह वाली बात है, जो कागज़ पे हैं वो तो प्रेसिडेंट हैं हतिन काओ, लेकिन जो असली ताकत है वो आंग सान सूकी के पास ही है। लेकिन अभी भी म्यांमार में सबसे ज़्यादा जो ताकत है वो मिलिट्री के पास है। तो 11 MOU sign करें हमने म्यांमार के साथ। तो ये था भाग 1, इसी के साथ मैं खत्म करता हूँ september का पहला हफ्ता। थोड़ा सा ये वीडियो लेट हो गया था, लेकिन दूसरे हफ्ते से बिल्कुल टाइम पे आएगा, तो देखते रहिए studyiq। और इस वीडियो के दौरान मैंने आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे, उनका जवाब भी देने का प्रयत्न करिए। Thank you.